हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने वालों की कैसे आप अपने Vivo Y01A Android Mobile Phone में आप जो है डवल टाप टु टर्न आफ सेटिंग को आपने यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये डवल टाप टु टर्न आफ सेटिंग जो है कैसे काम करती है आज के इस वीड पेज में आपको नीचे ये option मिलेगा smart motion इसे आपको select करना है इसके अगले page में आपको ये option मिलेगा smart screen on off इसे select करना है अब इसके अगले page में आपको नीचे ये option मिलेगा double tap to turn off ठीक है इस option के ठीक सामने आपको ये button दे रखा है इस button को आपको tap करना है तो ये button आपका blue color मे on हो जाएगा अब यह double tap to turn off setting कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूँ देखिए दोस्तों यह setting आपकी सिर्फ दो ही जगे पे काम करेगी एक तो mobile phone की home screen के किसी भी page पे आप इसका use कर सकते है और एक आपके mobile phone की lock screen ठीक है यह वाली lock screen ठीक है आपको करना क्या है देखिए खाली जगे पे जहां पे कोई notification या कोई भी app नहीं है तो वहाँ पर आपको double tap करना है इस तरीके से इससे क्या होगा phone की screen automatic off हो जाएगी ठीक है तो यह setting जो आपको double tap to turn off setting ठीक है अब मैं आपको double tap to turn off setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है starting setting page को open करिए setting page में आपको सबसे ओपर यह option बलता है search icon का इसे आपको select करना है और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना है double tap to turn off ठीक है जो setting का name है तो आपको नीचे की side यह double tap to turn off का option शो हो जाएगा यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब यह आप search bar में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ पर आपको spelling mistake नहीं करना है अगर आप यहाँ पर spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे की side यह option दिखाई नहीं देगा इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते हैं जब यह option नीचे की side show हो जाता है तो इससे select करना है इससे क्या होगा आपका phone आपको directly setting में लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में